नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि innoventry software में Amazon से सेल इनवॉइस कैसे इंपोर्ट करें। innoventry आपको ऑनलाइन पोर्टल Amazon के माध्यम से अपने बिजनेस ट्रांजैक्शंस को कैटेगराइज करके एक आसान एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है। Amazon merchant tax report download करने के लिए Amazon पर फॉलो की जाने वाली प्रोसेस के बारे में जानने के लिए कृपया YouTube पर इस वीडियो लिंक को देखें। इस वीडियो को YouTube search में GST filing for Amazon B to B orders keyword type करके भी देख सकते हैं। आप Amazon से डाउनलोड किए गए इनवॉइस को सीधे innoventry में इंपोर्ट कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए हम पहले एक Amazon seller services private limited का लेजर क्रिएट करेंगे। हम मास्टर मेनू पर क्लिक करके लेजर ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद टूलबार में न्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर हम डिटेल्स भरेंगे जैसा हम देख सकते हैं। ओके बटन पर क्लिक करें और लेजर क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद हमें Amazon के नाम से एक पेमेंट मोड बनाने की भी जरूरत है। हम मास्टर मेनू और पेमेंट मोड सिलेक्ट करने के बाद फिर न्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। हम डायलॉग बॉक्स में डिटेल्स भरेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं। ओके पर क्लिक करें और पेमेंट मोड जोड़ दिया जाएगा। इसके अलावा जीएसटी स्लॉट के साथ सर्विसेज में शिपिंग चार्जेस जोड़ें, क्योंकि इंपोर्टेड इनवॉइसेस ऑटोमेटिक रूप से शिपिंग चार्जेस का भी ख्याल रखते हैं। हम मास्टर मेनू, फिर सर्विसेज और फिर न्यू पर क्लिक करके सर्विसेज को जोड़ सकते हैं।
अब हम इनवॉइसेस इंपोर्ट कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए हम टूल मेनू पर क्लिक करेंगे और फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और फिर इंपोर्ट एक्सटर्नल डेटा ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। फिर इस टैब में हम ड्रॉप डाउन लिस्ट से सेल्स ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और फिर Amazon merchant tax report option को सिलेक्ट करेंगे। फिर हम ब्राउज बटन पर क्लिक करके फाइल को ब्राउज करेंगे और फिर Amazon से डाउनलोड की गई फाइल को सिलेक्ट करें। हम इंपोर्ट बटन पर क्लिक करेंगे और सेल इनवॉइसेस इंपोर्ट हो जाएगी। अब हम Amazon seller services private limited के लेजर रजिस्टर को लेजर बुक ऑप्शन पर क्लिक करके और Amazon seller services private limited ledger को सिलेक्ट कर शो बटन पर क्लिक कर देख सकते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि सेल्स ट्रांजैक्शन सभी डिटेल्स के साथ सॉफ्टवेयर में इंपोर्ट हो चुके हैं। फिर हम सेल्स ट्रांजैक्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं और चालान प्रिंट करने के लिए प्रिंट वाउचर ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। ध्यान दें कि यह सुविधा शिपिंग चार्जेस के साथ साथ रिटर्न ट्रांजैक्शंस का भी ध्यान रखती है। तो हमने देखा कि कैसे हम innoventry Software में Amazon की सेल्स इनवॉइसेस को इंपोर्ट कर सकते हैं और कैसे बटन के एक क्लिक से सॉफ्टवेयर आपकी ऑनलाइन सेल्स के अकाउंट्स मैनेज कर सकती है। धन्यवाद।